Hello my dear student and welcome back to my YouTube channel. Let's discuss. Dear student, today we are going to discuss class 10th subject to science and worksheet number 40C and this worksheet for 11th of October 2021. So, प्यारे स्टुडेंट अभी पढ़ेंगे life process, जो इसे पहले वाले worksheet में भी हमने पढ़ा, चली, transportation in plants, यानि for plant, the soil is nearest and the richest source of the raw material, यानि plant के लिए. Soil जोना सबसे important होता है, वहाँ जोना raw material सबसे अधिक होता है, और like nitrogen, phosphorus and other minerals भी वहाँ पाया जाता है, right? The absorption of this substance therefore occurs through the part in the contact with the soils, namely the roots, ठीक है? The distance between the root and the leaves are small, energy raw materials can easily diffuse to all part of the plant body, यानि जो क्या होता है, dear student, आप सभी को पता है जो plant क्या होता है, जब यानि land से जोना क्या करता है, soil से minerals लेता है, in presence of sunlight जोना, chlorophyll में क्या करता है, अपना भोजन प्रेपेर करता है, ठीक है, और फिर body के हर एक पार्ट में plant को पहुंचाता है, ठीक है, तो यही बता रहा है, ठीक है? अब देखे, अब देखे, एप्रोपर सिस्टम अब दा ट्रांस्पोर्टेशन, जाइलम फोलोम इस एसेंचल फोर साथ सिचुएशन, यानि इसके लिए जाना, जाइलम फोलोम बहुत ही इंपोर्टेंट है, ठीक है, प्लांट दो नोट मूव और प्लांट बोडिस वाज साथ स Alejander मूव अब देखे, घ्यू इसमीह आपको ये देखना है, जैसे की, डीक है, compromise के लिए उचे, जाइलम वेपार है, अथे भाइन दोड़ मूंत पोर आट बोải्योंचल फोलोम भाजेutet ने और बहु ग्यालम फोलोम पूर्डिशन कनम आ है, फेंगे मूव प्लान फोल ही दिखने जहाना यहां पर आपको जोना को töना को ड्रास्पोर्टेशन ड्रास्पी ड्रवीडेशन्स ठीक है the process which लॉसा लॉसा ड्रोटर भर फॉल्पर्म ऑल्रोंधर शेच करता यह थुर्णटर को ऊप़ जाने में ठीक है जिसके साथ क्या होता उपर से जो है ना डियर स्टुटिंट फिर जो है ना वाटर को उपर से नीचे है जो है ना मतलब जब भोजन प्रिपेर हो जाते तो बॉड़ी के हर पार्ट में प्लांट को पहुंचाने में यह सब ट्रांस्पोर्टेशन का मतलब होता ठीक है लेकिन इसमें जोनों ट्रांस्पिरेशन है तो यह हल्प करता है तेंपरिचर रेगुलेशन इन प्लांट के लिए एफेक्ट आप रूट प्रिशर इन ट्रांस्पोर्ट अफ दा वाटर इसमोर्ट इंपोर्टेंट अट अट दूरिंग देवें दा इस्टोमेटर अर्ट अटेएज पुल बेक्मस टा इसमें पेव्न परचिंट औरह जागा तेंट्स एफेक्छान बीकमस्ते भिन देख ऐव्न सेखाते अट इसमें आपको यह देखना कि अटाइव्यों इंपॉत मॉत आक्टे अचिश्य मपहां पैर ही मसल्त आनग कि आपको यह है लिएपन कर क जाइलम का क्या काम होता है फ्लॉइम का क्या काम होता है मैं ये बता दू दिय अश्टानish plant transport systems move energy store from the leaves and the raw materials from the root these are two main conducting the path जोटेंट प्लांट में एक जाइलम होता है जो कि water और minerals को obtain करके उपर तक पहुंचाता है ठीक है इसके देख फ्लोई होता है चोकि ट्रांस्पोर्ट करता प्रोड़क्ट फोटो सेंथेसिस का जिसमें जोना लीव से बैदर दे आर सेंथेसाइज तुद अधर पार्ट प्लांट राइट अब देखिए जाइलम और फुले में डिफरेंस क्या है डिए जाइलम ट्रांस्पोर होता है from the soil to leaves यानि हमेशा स्वाइल से लीव तक होता है जबकि फ्लोईम का मुवमेंट होता है हमेशा कैन अबड और दाउनवाट डाइट फ्रम दालीव तो अधर पार्ट जबकि ट्रांस्पिरेशन से यानि एवापोरेशन सब्वाटर मॉलेकूल्स फ्रम्द लीव स्क् पूल्स वाटर फ्रम्द जाइलम सेल्स रूट जबकि मुवमेंट डिवेंट अंड नीड अव प्लांट टेक्स अंड प्लेस अप यूटलाइजिंग थे अनरजी अब नेक्स्ट देखना है इसमें कोर्शन अंसर है जो कि फाइव यहादी आसान से फाइव कोर्शन अंसर ह इससा भी एक एक Kr economist कर रहे है तो लेससा कर से इसक का समंसी को कọi देखते हैं what is the component of the transport system in highly organized plant the major component of the occurring system in the highly organized plant xylem tissue and phloem tissue right next how are the water and minerals transported in the plants the in the plants water and mineral salt are carried by the xylems absorbed from the root and the supply is the different parts next question number third how is the food transported in plants the food nutrient synthesized by the plant by the following by the following transport from the leaves to the various part of the plants influence the carry is in the both the directions as per the requirement the transport of the nutrient from the food is called the trans locations and the transfer of the these the nutrient takes place especially in the root storage organs fruits seeds and the growth organs of course number four thirty restaurant xylem plants are responsible for the transport of the xylem is plant is responsible for the water and minerals transportations what is the difference between the transport transport of material in xylem and the following this car difference we have which is from the leaves to the other part of the plant transport by xylem which can be explained by the normal physical forces can conversely the transfer by the following which is the company is by the use of of the water and energy right to do it strength like that works it out feel helpful here all right you to be like or if you are new to subscribe in this channel if you have a channel all right to subscribe and subscribe to the channel and make sure you guys increase the message of mcq test series objective series you have to receive the term one exam on which you will start quickly to be a barrier to make sure its progress will be a challenge , then all the time everything will be ahead for the task of education तो चलिए बाबाई टेक कैर